मनीपूर में हो रही हैवानियत की खटनाओं से सरकार से जवाब मांगने के लिए आज आम आदमी पार्टी और आम आदमी पार्टी के सदन के नेचा संजे सिंधी ने लगातार चेर्मेन साथ से निवेदन किया कि मनीपूर के विशे पे चर्चा हो मनीपूर के विशे पे सरकार जवाब दे कि हमारे देश का एक अभिन अंग हमारा एक महत्वपून बॉर्डर स्केट मनीपूर क्यों जल रहा है वहां क्या परिस्थिती है दोनों राज्यों में भाजपा की सरकार केंडर में भाजपा की सरकार मनीपूर में भाजपा की सरकार डबल इंजन की सरकार चल रही है लेकिन फिर भी मनीपूर क्यों जल रहा है इस विशे पे चिंता व्यक्ट करते हो है चर्चा की मांगते हैं सदन की कारवाई जब शुरू हुई अपनी ही निर्धारे की जगा पर खड़े होकर मांग करते रहे संजे सिंग जी की मौका मिले अपनी बात रखने का मनीपूर पे चर्चा मांगने का लेकिन चेर्में साब ने हमारी और नहीं देखा संजे सिंग जी को छोड़िये विपक्ष की और ही नहीं देखा तो आज 10 मिनिट तक रिक्वेस्ट करने के बाद संजे सिंग जी चेर के फास गए और विनिती करने का प्रयास किया कि मनीपूर पे चर्चा कराई जाए रूल 267 के तहट मनीपूर के विशे पे चर्चा हो लेकिन दुखी बात यह है कि जैसे ही वो अपनी चेर छोड़कर आगे बढ़े चेर्मेंट साब ने संजे सिंग जी को सस्पेंड कर दिया निलंबित कर दिया लोगतंतर में अगर सत्ता पक्ष और विपक्ष एहम मुद्धो पर साथ बहस नहीं कर सकता चर्चा नहीं कर सकता तो फिर लोगतंतर का मतलब क्या रजाता मैं पूछना चाहता हूं ऐसा कौन सा गुना संजे सिंग ने कर दिया ऐसा कौनसा अपराद संजे सिंगे कर दिया कि उन्हें सस्पेंट करना पड़ाज क्या चर्चा की मांग करना कोई अपराद है क्या मनीपूर के लोगों की अवाज उठाना कोई अपराद है क्या मनीपूर की बेटियों की चीखे भात्य जंता-पार्टी के नेताओं के कानों तक पोंचाना कोई अपराग है और अगर इबवराग है तो फिर सर्फ सञ्जenne सिंखो नहीं, पूरे विपक्ष को सस्पेंड करिये, विपक्ष का एक भी नेता ना भच पाए, सब को सस्पेंड कर दिजिए और सिर्फ बीज़भ के सांसतों को बिठाकर सदन चलाइए बहुत ही दुखद रहा आज की संसद्य कारवाई जिस प्रकार से हमारे साती सांसत को सिरफ मनिपूर की अवाज उठाने के चलते सदन से निलंवित किया गया है हम इसका खंडन करते हैं विरोध करते हैं और निवेदन करते हैं चेर्मन स देखें सस्पेंशन के दौरान भी जब वो सस्पेंशन की कारवाई शुरू हुई मैं भी चेर्मन साथ की और जाते होए मैंने भी उन्हें आवाहन किया कि डिविजन कराईए अगर सस्पेंशन का कालिकरम ये कहता है सस्पेंशन का मोशन ये कहता है कि सस्पेंशन का मोशन जब मूब किया जाता है उसके बाद सदन के भीतर मतदान होता है कि कितने सदस्से चाहते हैं कि मेंबर को सस्पेंट किया जाए और कितने सदस्से चाहते हैं इस मेंबर को सस्पेंट नहीं किया जाए इसके लिए डिविजन मांगा गया कि मशीन पर बकाइदा अपनी सीश पर लोग बटन दबा कर अपना पक्ष दर्च कराएं कि सस्पेंट किया जाए या सस्पेंट नहीं किया जाए दुख की बात यहीं कि हमारी भी आवाज नहीं सुनी गई और मात्र वॉइस वोट से सिर्फ सत्ता पक्ष की ओर देखते होए इस सस्पेंशन को अंजाम दिया गया यह बहुत दुख़द है और इसी के चलते विपक्ष के तमाम साथी सारे ही लोग यहां तक कि भाती जनता प बहस की मांग करी है तो बहस हुई है विपक्ष अगर कोई नेता जाकर चेर्मन साब से दर्खवास करता है तो उसकी बात सुनी जाती है लेकिन आज एक ऐसा दौर एक ऐसे लोगतंतर में मोधी सरकार के भाचपा सरकार के लोगतंतर में हम लोग जी रहे हैं जहां मनीपूर की अवाज उठाने पर सांसदों को बेरेमी से निलंबित किया जा रहा है सस्पेंट किया जारा है लेकिन चेर की तरफ से राजय वापिस्ती जताई गई कि आप सस्पेंडेड एंपी हैं आप नहीं बैठ सकते हैं उसके बाद भी वो बैठे क्या वहीं बैठे रहेंगे को अपनी अवाज और अपना विरोध दर्च कराने के लिए सदन के भीतर बैठना पढ़ रहा है इससे जादा दुख़ची शायद ही भारत के लोगतांत्री के त्यास में आज तक नहीं हुए हुए